So hey guys, good morning, welcome back. कैसे हो आप सभी? I hope सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो कुछ खास होने वाला है, तो प्लीज़ एंड तक देखिए वीडियो को, एंड तक वीडियो में बने रहिए। अगर आप लोगों को कुछ नॉलेज चाहिए इसके बारे में तो ये वीडियो है आज वायरलेस माइक के रिगार्डिंग। तो ये है Grenaro S13 का वायरलेस माइक जो मैंने परचेज़ किया है Amazon से, और सच में ये बहुत ही यूज़फुल माइक है।
और फ्रेंड्स, मैं माइक काफ़ी टाइम से लेना भी चाह रही हूँ थी, जिसके कारण मैं वीडियोस वगैरह अपलोड नहीं कर पा रही थी, क्योंकि जो मेरा पुराना माइक था वो हो गया था ख़राब। तो इसीलिए मैं काफ़ी टाइम से सर्च कर रही थी बेस्ट माइक, तो मेरे को इसके रिज़ल्ट अच्छे लगे और इसके जो रिव्यू हैं वो भी काफ़ी बेस्ट है। तो ये हमें इसमें मिलता है एक इसका केस, जिसके अंदर हमें मिलते हैं तीन पार्ट्स, मतलब तीन चीज़ें इसके अंदर हमें मिलेंगी। केस को हमने ओपन किया तो इसमें मिलते हैं हमें टू माइक्स और वन रिसीवर। ये टू माइक्स हैं और इनके साथ में जो मिला है वो है ये एक रिसीवर, जिसको हम कनेक्ट करेंगे फ़ोन से। फ़ोन से कनेक्ट होने के बाद ही तभी हमारे माइक्स काम करेंगे। तो और इसके साथ में हमें जो मिलती हैं वो डाटा केबल्स मिलती हैं, चार्जिंग डाटा केबल्स, जो थ्री टाइप्स में होती हैं, जैसे कि सी टाइप्स और आईफोन टाइप्स। तो ये इसकी डा-, चार्जिंग डाटा केबल्स हैं। और केस के अंदर तीन चीज़ें हैं, ये टू माइक्स और वन रिसीवर। तो ये आईफोन की डाटा केबल है और एक सी टाइप है, अदर है। तो अभी चलिए मैं आपको बताती हूँ आज Redmi Note 9 Pro Max के फ़ोन में कनेक्शन इसका, क्योंकि उसमें इजीली ये कनेक्ट नहीं होता है, उसमें OTG डायरेक्ट सर्च में नहीं आता है। तो मैं बताती हूँ आपको, ये है Redmi Note 9 Pro Max का मेरा फ़ोन। तो इसमें कनेक्शन के लिए हमें क्या करना होगा, क्योंकि क्या है ना कि बाकी फ़ोनों में तो ये इजीली OTG आ जाता है, बट इसमें OTG सर्च में नहीं आता है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले इसकी ऑन करनी होगी एडिशनल सेटिंग। सेटिंग में जाने के बाद एडिशनल सेटिंग ऑन की और उसमें सबसे नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो ये डेवलपर ऑप्शन है, बट ये डेवलपर ऑप्शन भी डायरेक्ट इसमें शो नहीं होता है, इसको हमें ऑन करना होता है। इसके लिए हमें जाना होगा अबाउट फ़ोन में और MIUI वर्जन जो है इस पर सेवन टाइम क्लिक करना होगा। सेवन टाइम क्लिक करने के बाद ये ऑलरेडी ऑन हो जाएगा। मेरा ऑलरेडी ऑन है क्योंकि मैं इसको कर चुकी हूँ, मैं ट्राई की थी इसमें, तो इसीलिए वहाँ पे नो फील्ड शो कर रहा है। तो अभी ये ऑन है यहाँ पे और मैं इसमें रिसीवर को कनेक्ट करती हूँ। अभी इसकी रिसीवर की लाइट आप देख रहे होंगे कि डिप डिप कर रही है, क्योंकि हमने अभी OTG कनेक्शन नहीं दिया है इसको। तो OTG कनेक्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा, फिर से इसकी एडिशनल सेटिंग में जाएंगे और इसके डेवलपर ऑप्शन में जाएंगे। डेवलपर ऑप्शन में जाने के बाद इसके ये हमने डेवलपर ऑप्शन को ऑन किया तो हमें इसमें यहाँ पे मिलता है ये USB डिबगिंग, तो ये हमारा ऑन है। और इसके बाद भी थोड़ा सा ये सेकंड का टाइम लेगा, क्योंकि अगर हम इसको अलग-अलग मतलब बंद करने के बाद फिर से दोबारा ऑन करेंगे तो ये से-, कुछ सेकंड्स का टाइम लेता है, फिर उसके बाद ऑन होता है। तो यहाँ पे ये सेकंड्स कंप्लीट हो चुकी हैं, यहाँ से ओके कर दिया, ये कनेक्ट हो, हो चुका है यहाँ से। इसके बाद हमें क्या करना होगा, इसके सर्चिंग में जाएंगे।
जो हमारी सेटिंग होती है फ़ोन की, उसके सर्चिंग में जाएंगे। हम यहाँ पे सर्च करेंगे यूएसबी। अगर हम ओटीजी का सर्च करके देखते हैं तो देखो could not find OTG search नहीं होता है Redmi Note 9 Pro Max के फ़ोन में। तो हमें यहाँ पे सर्च करना होगा यूएसबी। यूएसबी हमने सर्च किया तो हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस खुल के आए हैं, बट हमें इसमें से लेना है default USB configuration. Default USB configuration पे हम क्लिक करेंगे इस पर। तो ये जो हमारा यहाँ पे चार पांच ऑप्शन शो कर रहा है, इसमें जो हमारा ब्लू टिक होना चाहिए वो फाइल ट्रांसफ़र पे होना चाहिए। इसमें पहले क्या था, नो डाटा ट्रांसफ़र पर था, लेकिन ये फाइल ट्रांसफ़र पर किया तो अब ये कनेक्ट हो चुका है, बट इसकी लाइट अभी भी डिप डिप कर रही है। उसका रीज़न है कि हमारे जो माइक हैं वो ऑन नहीं है अभी तक। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, अपने माइक को ऑन करेंगे। थोड़ी देर इसका जो साइड में बटन है उसको प्रेस करके रखेंगे तो ये ऑन हो जाएंगे ईजीली। अभी एक माइक ऑन हो चुका है, मैं दूसरे माइक को भी ऑन करती हूँ। दोनों माइक ऑन हो चुके हैं। और अभी जो इसका साइड बटन है उसको अगर हम वन टाइम प्रेस करेंगे तो इसमें एक लाइट डिप करेगी, टू टाइम मतलब दूसरी बार प्रेस करेंगे तो टू टाइम लाइट डिप करेगी, और तीसरी बार प्रेस करेंगे तो तीन बार लाइट डिप करेगी इसकी। अभी आप इसमें भी देखिए दो बार लाइट की, अब तीसरी बार दबाया तो इसमें तीन बार लाइट डिप की, यानी कि ये थर्ड लेवल पे अभी चल रहा है। थर्ड लेवल पे चलने से मतलब है कि जो हमारा एक्स्ट्रा साउंड है, एक्स्ट्रा नॉइज़ है, वो नहीं आएगी हमारी वीडियोस के अंदर। तो अब ये यहाँ से डन हो चुका है, ये कनेक्ट हो चुका है Redmi Note 9 Pro Max के फ़ोन में। थोड़ा सा टिपिकल है, बट एक बार जो देख ले, सीख ले, कर ले, फिर आसान है। स्टार्टिंग में नहीं पता होता इसके बारे में। तो अभी रेडमी वाले फ़ोन का तो हो चुका है। अभी मैं आपको बताती हूँ वीवो के फ़ोन में। वीवो के फ़ोन में ये डायरेक्ट इजीली कनेक्ट हो जाएगा। अभी ये मेरे पास है वीवो Y56 5G। तो इसमें मैं क्या करूँगी, इसकी सेटिंग के अंदर जाऊँगी, सेटिंग में मैं सर्च करूँगी इसमें ओटीजी। इसमें ओटीजी डायरेक्ट इजीली आ जाता है। इसमें ओटीजी कनेक्शन सर्च किया, ओटीजी पे क्लिक किया और हमने इस ओटीजी को यहाँ से कर दिया ऑन। अब इसमें मैं लगाती हूँ रिसीवर। जो हमारा रिसीवर है वो मैंने इससे कर दिया कनेक्ट। इसकी लाइट डिप डिप नहीं कर रही है क्योंकि ये ओटीजी भी कनेक्ट हो चुका है और, और माइक जो है हमारे ऑलरेडी ऑन है, तो यहाँ से इसकी लाइट डिप डिप इसीलिए नहीं कर रही है। तो इसी तरह ये इसमें भी इजीली कनेक्ट हो गया। थोड़ा सा रेडमी के फ़ोन में थोड़ा टफ है, बट इसमें इजीली हो गया। तो आज का वीडियो बस यही था फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ा सा भी मतलब अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। And thank you so much for watching. Bye.